सब्सक्राइब कीजिए सुमित ऑनलाइन क्लासिज को और बेल आएकन को दबाना ना भुलिए इसी तरह की वीडियो देखने के लिए सुमित ऑनलाइन क्लासिज के एक नए अपिसोड में आपका स्वागत है तो चलिए दोस्तों आज का डिसकेशन स्टार्ट करते हैं नेक्स्स क्वेशन है मारे पास क्वेशन नंबर फिफ्टी बन ए बी पार्टनर है और प्रोफिट लोग्स को करते हैं तीन रिशो एक में फ़स्ट अप्राइल टू तू थाउजन्ट फिफ्टी न यह ओपनि एक और बेकी डूरिंग दे यूर्ट तर्टी फॉस्ट मार्स त स्टीन नेट प्रोफिट अर्न किया है फिफ्टी थाउजन्ट अटर्म पाट्रिशीप डीट के को दिया हुआ आ इकू करक के दिया हुआ है इंटरस्टों डेना है इत्स पर संट से कमीशन देना है एक और टू परसंट की इसके वोपर टार्णार का मतलब होते है सेल नेक् कमिशन बिफोर है या आफ्टर है कहता है profit after deducting all expenses सारे ख़र्चे काटने के बाद कोई फरक नहीं पड़ता इंक्लूडिंग सच कमिशन अब फरक पड़ता है कमिशन के बाद मिलना है तो अगर हम कमिशन की बात करें तो कमिशन के केस में देखना पढ़ता है कि यह जो हमारे को commission दिया है, जो हमारे commission मिलना इसके बाद है या पहले है, अगर before का case होता है, तो क्या होता है, principle into rate divided by 100 into time, लेकिन अगर after की बात है, commission काटने के बाद है, तो क्या बनती है, अगर after का case होता है, ये भी after case है, तो principle into rate divided by rate plus 100 into time, तो ये formula इसके अंदर apply होगा, question क्या कहता आपटने दोऊग कि century कह Hersival लगाना है इसके पर इंड़न लगाना है में जो दो दोईखने करने हैं नहीं सब्सक्राइए करने में कहता है तो बर्टन-साइइ तो कमिश्ण है कितना थे तो किया जो कर तेनी हुआ कफरेण परसेट फ्रेंट इसका बनाओ ऑर पार्टेश का लिडिक यहां पर और भी पार्टनर है तो सबसे पहले क्या देर केंगी गारी तो लिख देते हैं यह और बी सासावास बनाके जलते हैं यहां के लिखनगे बाई बैलेंस बी डी डिडि डाउन कितना है 50,000 और यह 30,000 next क्या कहता है question कहता है net profit हुआ है हमारे को 50,000 तो interest on loan तो नहीं है नहीं है manager commission है नहीं है manager commission है नहीं है यह partner commission है तो partner commission है ऐसे appropriation के part होता है यहां कहा लिखेंगे by net profit कितना वा net profit 50,000 question क्या कहता है interest on capital 6% से by interest on capital किसको देनी है A को देनी और B को देनी है कितना देना है 6% से तो 2082 एक परसेंट बन जाएगा यह चीक है तो हमारे कितना चाहिए 6% तो से तो यह कितना हो जाएगा 3000 हो जाएगा और B का कितना हो जाएगा तीन थी यह कितना हो जाएगा 35 तीस तीन जार और तेंज के ठा रहेंगे ठारा सोज़ेगा 1.800 ठीक है तो यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका 4,800 यहाँ क्या लिखेंगे by interest on capital इतना देखे 3,000 और 1.8,000 ठीक है नेक्स्ट क्या कहता है कुशन क्याता है एक को देदो कमिशन कितना देना कमिशन कमिशन यह कमिशन देना आफ भई pomo IR के बस्ट इने तो यहाँ का लिखेंगे यहाँ तू लिखनाथा ठीक है गली को कितू कमिशन ठीक है है किसको देना है एक को बिरीन इस एक को लिए को कितना देना है कितना कवार्श घ्यांक हो यह का कमिशन निकल चुका है 6000 भी आएगा तो लिख देंगे यहां पर उसके बाद क्या क्या कहता है यह भी कुशन वह चुक यह भी हो चुका है यह कमिशन रहता है पार्टनर रेंग किया तो रही रहते हैं टू रोइंग टीक है ड्रोइंग कितना एट थाउजन और यह सिक्स थाउजन बी को क्या देना है कमिशन देना है फाइव परसेंट और आफ्टर देना है तो हमारे पास कितना था फिफ्टी थाउजन था चिक है सारे के सारे कहता है खर्चे काट लो तो फिफ्टी थाउजन हमारे पास प्रोफिट था इसमें से माइनस किया कि इंटर स्ट capital किया कितना 4800 ये माइनस करने के बाद इसके बाद commission कितना था 6000 ये माइनस किया उसके बाद क्या माइनस किया 6000 इसकी salary थी माइनस कर देंगे 6,000 तो मेरे पास कितना बनेगा मेरे पास बनेगा 33200 इसके अबर कि से लगाना है 5% से 5y 105 ठीक है 100 प्लस 5 इंट्व टाइम टाइम पता नहीं है तो पूरे साल के लगा देंगे ठीक है उसके पाद देखते हैं क्या बनेगा इसमें तो यह क्या है 33,200 को मल्टिप्लाइ किसमें से करोगे 5 से और डिवाइड किस से करोगे 105 से चीक है तो मेरे पास जो अंसर बनेगा वो बनेगा 1580.95 तो इसको क्या ले सकते हैं 1581 ले सकते हैं जो आपका कमिशन बनेगा तो यहां क्या ले लेंगे 1581 1581 चीक है यह आजएगा आपका अंसर टोटल मैच करो कितना हो जाएगा यह 7,581 चीक है और यहां क्या लिखेंगे कमिशन कमिशन कितना था यह यह था 1581 तो अब टोटल कर लेते हैं यह कितना बन जाता है 50,000 और यह 50,000 और यह इसमें से माइनस करो कितना माइनस करोगे 50,000 में से माइनस करोगे 4800 फिर माइनस करो आप 7581 फिर माइनस करो इसमें से करोगे 6000 फिर माइनस करोगे 6000 हमारे पास जो अंसर आएगा अब वह आएगा 31,000 619 और इसको किस रेशो में आपने डिस्टिट करना है यह रेशो है तीन रेशो एक तो यह किस से डिवाइड करोगे आप चार से इसको डिवाइड करो चार से तो आपके पास कितना आएगा एक पार्ट के अंदर 7904.75 तो इसको कितना माल लेती है 7907905 माल लेती है क्योंकि 5 से ज़्यादा है पिच्छा तो एक अगे बढ़ जाता है ठीक है ना तो हमारे पास कितना आएगे 7905 चीक है इसके कितना इसे दिने है एक को देना है एक इससा तो यहां कहा लिक होगे टू प्रोफिट ट्रांसफर टू पार्टनर कैपिटल अकाउंट किसके अकाउंट में एक अकाउंट में और वीक अकाउंट में तो कितना चला जाएगा आपका वीक अकाउंट में डाल दो पहले सबसे पहले 7905 चीक है 7905 में से माइनस कर दो कितना माइनस करोगे 31,00619 ठीक है तो आपके पास जो अंसर बनेगा वो बनेगा 23,00714 और यहां उतार देते हैं इसको By Profit and Loss Appropriation ठीक है यहां क्या लिकोगे 23,00714 ठीक है और सेकेंड के बीके केस में इतना जाएगा 7,9 और यह कितना करोगे 7,9 0,5 चीक है उसके बाद दोनों को आप टोटल कर दो सभी का चीक है टोटल कितना करोगे 30,000 तो एक हो गया चीक है प्लस एक हजार आठ सो प्लस कितना है 6,000 प्लस 15,81 चीक है प्लस 7,905 तो मेरे पास अंसर बनेगा 47,286 47,286 इसमें से माइनस कितना करोगे आप 6,000 चीक है तो मेरे पास यहां किया आजएगा 2 बैलेंस है कर इड डाउन कितना आजएगा 41,286 नेक्स अगर बात करें एक ही 50,000 चीक है प्लस क्या करोगे 3 और 6,9,000 प्लस कितना करोगे 9,000 ठीक है प्लस कितना करोगे 23,007,14 चीक है तो मेरे पास अंसर कितना आएगा 82,007,14 82,007,14 इसमें से माइनस कितना करोगे आप 8,000 तो मेरे पास जो अंसर आएगा वो आएगा 74,007,14 तो इस तरह ऐसे आपने कुश्चिन को ट्राइ करना है तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मुझे उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपका कोई सुझाव या कोई सिकायत है तो वीडियो के नीचे कमेंट करना ना भोलिए अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जिरू कर ले ताकि जब में मैं कोई नई वीडियो प्रेट करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे धन्यवाद